वेलकम गाइस, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं choke coil के बारे में। ठीक है, choke coil क्या होता है देखा जाए जरा सा। जैसे कि मरकड़ी वगैरह जो है उसमें भी आपने देखा होगा इस तरीके का ये चौक लगा रहता है ना, इसी को चौक कहते हैं, choke coil. इसके अंदर में इस तरीके का बना रहता है, ठीक है ना, कॉपर का कॉइल लपेटा रहता है सॉफ्ट आयरन कोड के ऊपर, ठीक है, आयरन कोड है, आयरन के ऊपर में, सॉफ्ट आयरन के ऊपर में इस तरीके से, ठीक है। समझते हैं अच्छे तरीके से, बात करते हैं क्या होता है एक्चुअल में कि जो choke coil है ना मेरा, उसका ज़रूरत भी क्यों पड़ा उसके बारे में भी बात करेंगे। जैसे कि हमारे आसपास के घर में आप लोग जानते ही हो कि जो वोल्टेज का सप्लाई होता है वो कितना होता है हमारे घरों में, 220 वोल्ट ना। ट्रांसफार्मर से जो हमारे घर पर जब भी वोल्टेज आता है तो 220 वोल्ट आता है। लेकिन बहुत सारा डिवाइस ऐसा है, कुछ डिवाइस की बात कर सकते हैं इसमें से, जो ना 220 वोल्ट बर्दाश्त नहीं कर सकता है, उस पर वो ख़राब हो सकता है, ठीक है, फ्यूज़ कर जाएगा। जैसे कि कौन, मरकड़ी, यानी हमारे घर में जो ट्यूबलाइट लगा रहता है ना, ये वाला ट्यूबलाइट वगैरह आपने देखा होगा, ये ट्यूबलाइट यानी कि मरकड़ी जो है इसमें चौक लगता है, ठीक है, कहीं कहीं पर ये इस तरीके का, कहीं ऐसा भी देखते होंगे, ठीक है। तो ये जो चौक है ना, यही है मेरा क्या, ये choke coil, ठीक है। इसका काम क्या है ना कि चूँकि ट्यूबलाइट 220 वोल्ट बर्दाश्त नहीं कर सकता है, तो उसको हाई वोल्टेज से यानी कि 220 वोल्ट के वोल्टेज से बता बचाने के लिए हम लोग choke coil का इस्तेमाल करते हैं। उतना वोल्टेज के बजाय कम वोल्टेज उसको जाने देता है, choke coil कम वोल्टेज पास करने देता है, तो जिससे वो ट्यूबलाइट बचा रहता है। अब आप कहोगे कि सर choke coil वकाइल ये सब की लफड़ा में पड़ने का क्या ज़रूरत था, अगर हम थोड़ा सा रेसिस्टेंस लगा देते तब भी करंट का मान घट जाता, तो कम वोल्टेज वगैरह भी पहुंचता उसके पास, कम पावर पहुंचता ना, तो भी बचा रह सकता था। तो देखा जाए ज़रा सा पहले क्या है, जैसे कि अगर ट्यूबलाइट या कोई एक ऐसा चीज़ है तो शुरू में पहले ट्राई किया गया कि जैसे ट्यूबलाइट ही है तो इस ट्यूबलाइट के पास क्या करते हैं, एक रेसिस्टेंस लगा देने का, ठीक है। रेसिस्टेंस अगर लगा देते थे तब भी क्या कहते हैं, इसको आन जान पहुंचने वाला जो करंट है या वोल्टेज वगैरह इसको मिलने वाला जो है वो क्या हो जाता था, कम हो जाता था, इसमें भी कुछ वोल्टेज बढ़ जाता था। जैसे कि अगर मान लिया जाए यहाँ पर अगर क्या कहते हैं वोल्टेज पहले लगाते थे, अगर मान लिया जाए 220 वोल्ट है तो कुछ वोल्ट इसको मिल गया और क्या आ, कुछ वोल्ट इसको, कुछ वोल्ट इसको, इसको मान लिया जाए क्या कहते हैं मिल गया कितना, एक सौ बीस वोल्ट मिल गया और इसको क्या एक सौ वोल्ट मिला, ठीक है। ऐसे करके रेसिस्टेंस का मान इतना रखें कि इसको वोल्टेज 100, इसको 120, और फिर सर्किट में तो आपको पता ही है कि जितना इन दोनों को जोड़ेंगे वही इसके बराबर होना चाहिए, तो ये को जोड़े तो इसके बराबर, ठीक है। तो ऐसा हो रहा था, लेकिन उससे क्या होता था ना कि इतना ज़्यादा रेसिस्टेंस वाला है ये कि 220 वोल्ट खा रहा है, ठीक है, तो बात ठीक 120 वोल्ट खा रहा है, तो ये रेसिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण पावर यहाँ पर डिसिपेट हो जाता था। पावर डिसिपेटेड का फार्मूला आई स्क्वायर आर होता है ना, तो यहाँ पे पावर बहुत ज़्यादा डिसिपेट हो जा रहा था ना, तो पावर बहुत ज़्यादा बर्बाद हो रहा था। इसीलिए क्या बोलते हैं यहाँ पर सिर्फ रेसिस्टेंस लगा करके मरकरी को, ट्यूबलाइट को कम क्या बोलते हैं वोल्टेज सप्लाई करने का जो ये तरीका था ना, ये कारगर ज़्यादा रहा नहीं। इसलिए लोग दिमाग लगाया, ऐसा दिमाग लगाया कि क्या बोलते हैं यहाँ वोल्टेज बट भी जाए, इसको कम वोल्टेज मिले और कुछ वोल्टेज यहाँ खड़ा खर्च हो जाए, ठीक है, और क्या बोलते हैं ज़्यादा का ज़्यादा रेसिस्टेंस भी ना हो सर्किट में। तो दिमाग क्या लगाया गया कि बस ट्यूबलाइट के पास क्या किया गया ना, आ, एक यहाँ पर इसी से कनेक्ट करके यहाँ पर एक सॉफ्ट आयरन के ऊपर, सॉफ्ट आयरन के ऊपर क्या बोलते हैं इस तरीके से कॉइल लपेट करके ये ऐसे करके choke coil बना दिया गया, ठीक है। अब ये देखो ऐसे करके, अब लो, अब ये मेरा एक choke coil बन गया। अब क्या होगा, सर्किट में अगर करंट वगैरह कुछ देते हैं या ये ट्यूबलाइट है तो यहाँ पे क्या एसी सोर्स देंगे 220 वोल्ट, तो अगर यहाँ पर भी एसी सोर्स 220 वोल्ट देते हैं तो अब ये choke coil का क्या फंक्शन है सारा चीज़ हम समझाते हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है ना कि मान लीजिए 120 वोल्ट अब भी लेता है और 100 वोल्ट इसको देता है, इतना वोल्ट और इतना वोल्ट खुद ले लेता है, ठीक है। लेकिन यहाँ अब ना, अब की स्थिति में क्या है ना कि अब इसका रेसिस्टेंस कम है ना, अब इसका रेसिस्टेंस क्या है, रेसिस्टेंस कम हो गया है और फिर भी क्या बोलते हैं ये वोल्टेज ले लिया। अच्छा, ये जो वोल्टेज ले लिया, ये ये जो चेक choke coil है ना, ये choke coil तभी काम करेगा जब एसी सोर्स हो, याद रहे। अगर डीसी सोर्स है ना तब choke coil काम नहीं करता है, ठीक। कब काम करता है, एसी सोर्स में, आपको याद रखना, कहीं ऑब्जेक्टिव वगैरह में किसी चीज़ में काम दे सकता है। अब आप देखो ये choke coil का मैकेनिज्म को समझो, कैसे भाई ये पावर भी कम खर्चा करता है, पावर भी कम खर्चा करता है और यहाँ पर वोल्टेज भी खा लेता है, ऐसा कैसे होता है। तो आखिर इस choke coil में ये इस तरीके का कॉइल है लपेटा हुआ, तो ये एक तरह का क्या है, इंडक्टर है। तो इंडक्टर में कुछ ना कुछ रेसिस्टेंस तो होगा ही, इंडक्टर में क्या है, कुछ ना कुछ रेसिस्टेंस होगा। तो यानी कि ऐसा कह सकते हैं कि इंडक्टर को अगर इसको हम एलिब्रेट करें, इसको अगर अलग से कहें, इसको यही यही मेरा क्या है, choke coil है, ठीक है, choke coil, ठीक है, choke coil है। तो एक्चुअल में है क्या ये, एक्चुअल में ये एक तरह का इंडक्टर है और इंडक्टर जिस वायर का बना हुआ है उसका तो कुछ ना कुछ रेसिस्टेंस है। अच्छा ठीक है, कुछ ना कुछ रेसिस्टेंस है। अगर दुनिया का हर चीज़ है रेसिस्टेंस तो है ही, बिना रेसिस्टेंस के कुछ है, है नहीं। अच्छा ठीक है, तो ये मान लो इसको सॉफ्ट आयरन के ऊपर में इस तरीके से लपेट दिया गया है, ठीक है। तब ये है तो इसके पास रेसिस्टेंस भी है, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, इंडक्टर को ऐसे दिखला देते हैं और इसी में बगल में एगो रेसिस्टेंस दिखला देते हैं, तो क्या आप समझ जाओगे, अच्छा ये आर और एल यानी कि एल आर सर्किट, जो आखिर choke coil है वो एक्चुअल में क्या है, एक तरह का एल आर सर्किट है, series L R circuit. Choke coil जो है एक्चुअली में है क्या, तो ये एक्चुअली में जो है सीरीज एल आर सर्किट जो है वही है मेरा क्या, choke coil. अब इसमें होता क्या है ना कि रेसिस्टेंस का मान थोड़ा कम रखना है हमको, यानी कि ऐसा choke coil इस्तेमाल करना है कि उसका रेसिस्टेंस क्या हो, ये मेरा कम होना चाहिए, ये मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। तो रेसिस्टेंस अगर इस choke coil का मिनिमम होगा तो पावर कम खर्चा करेगा। चलो ठीक है, यहाँ तक तो समझ में आया, ठीक। लेकिन अगर ये एल है ना इंडक्टेंस, ये मेरा मैक्सिमम होना चाहिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको कर दो, यानी बहुत ज़्यादा भी नहीं, जितना हम ज़रूरत के हिसाब से इसको ज़्यादा रखेंगे। एल मेरा ज़्यादा होगा, आर मेरा कम होगा, तो choke coil में इंडक्टेंस ज़्यादा और ये रेसिस्टेंस क्या है, कम। अब ऐसा करने से होगा क्या, आप देखो इम्पीडेंस पे अगर ज़रा सा गौर करो, एल आर सर्किट का इम्पीडेंस कैसे निकलेगा, इधर क्या आते हैं, इधर हो गया एल एक्स एल और इधर क्या है एक्स आर, यानी कि क्या आर, इधर क्या एल ओमेगा, यही ना। इसका और इसका करोगे तो जेड इधर आएगा ना इम्पीडेंस, तो एल आर सर्किट का इम्पीडेंस कितना होता है, रूट अंडर एल ओमेगा का होल स्क्वायर प्लस क्या आर स्क्वायर, इम्पीडेंस ऐसा होता है ना। अच्छा ठीक है, तो ये वाला हिस्सा आपको क्या करना है, छोटा, और छोटा चीज़ का स्क्वायर करोगे तो वो और छोटा हो जाता है। जैसे 1.2 का आप स्क्वायर करोगे तो ये क्या हो जाएगा, 0.04 हो जाएगा। तो इस इसका छोटा चीज़ का स्क्वायर करने से और छोटा हो गया ना, तो इसका स्क्वायर होकर रेसिस्टेंस का ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा क्या हो गया, छोटा हो गया, ठीक। लेकिन यहाँ पर ये वाला चीज़ क्या है, एल है, एल क्या आते हैं, बड़ा है, ठीक। तो ये एल बड़ा है अगर, तो ये बड़ा वाला टर्म है, इसका अगर स्क्वायर करेंगे, अगर ये मान लिया जाए पाँच है, ये पाँच है, ठीक है, और पाँच का पाँच और ये क्या है, मान लिया जाए ओमेगा का मान कुछ भी है, दो है, इसका स्क्वायर किए, स्क्वायर किए तो पाँच दूनी दस का क्या हो गया स्क्वायर, यानी कि क्या एक सौ। तो ये वाला टर्म तो बढ़ा मेरा, ये भले ही छोटा होके और छोटा हो गया, लेकिन ये वाला टर्म तो मेरा स्क्वायर होकर के क्या हो गया, बढ़ा। तो जब ये वाला टर्म जब बढ़ा तो यानी जेड का मान कुछ ना कुछ आएगा। अगर एल का मान ज़्यादा होगा तो जेड का मान ज़्यादा होगा। तो यानी कि अगर इंडक्टेंस हम लोग ज़्यादा रखेंगे तो इम्पीडेंस क्या हो जाएगा ज़्यादा, यानी कि जेड क्या हो जाएगा ज़्यादा। तो यानी कि एक बात समझ में आया, अगर एल हम हम लोग को आर क्या करना है कम, ताकि पावर कम खर्चा हो, एल का मान बढ़ा के रखना है ताकि क्या हो जाए, जेड बढ़ जाए। अब जेड बढ़ जाएगा तो हमको क्या फ़ायदा होगा, ठीक है। तो जेड यानी कि इम्पीडेंस, अब इम्पीडेंस के हिसाब से ही वोल्टेज बटेगा यहाँ और यहाँ, ठीक है। तो आखिर जो नेट रेसिस्टेंस की बात करें तो इम्पीडेंस, इम्पीडेंस मेरा किसी तरह का पावर लॉस नहीं करता है। आप एक बार ध्यान रखो रखो कि इम्पीडेंस, जैसे पावर की बात करें अगर, तो पावर बराबर क्या फार्मूला होता है, जब भी पावर लॉस होता है तो क्या बोलते हैं, पावर की बात करें अगर तो पावर क्या बोलते हैं, अगर ये रेसिस्टेंस निग्लिजिबल हो गया तब तो खैर एकदम निग्लिजिबल रेसिस्टेंस लेना है, और इंडक इंडक्टर खाली है तब तो फिर कोई दिक्कत नहीं। अगर खाली इंडक्टिव सर्किट है तो इंडक्टिव सर्किट में पावर लॉस नहीं होता। आप जानते हो कि प्योरली इंडक्टिव सर्किट में आपने पढ़ा होगा, प्योरली इंडक्टिव सर्किट अगर है तो क्या बोलते हैं, इधर ही मेरा क्या एल ओमेगा है ना, इधर ये रहेगा नहीं, और इसके इसके बीच का एंगल क्या फाई बराबर क्या नब्बे डिग्री हो जाता है, यानी कि फाई नब्बे, तो कॉस फाई यानी कि ये मेरा कॉस नब्बे डिग्री बराबर क्या जीरो, पावर फैक्टर जीरो, यानी कि पावर कम खर्चा होता है इंडक्टिव सर्किट है अगर तो ना। प्योरली क्या है इंडक्टिव सर्किट अगर है तो वो पावर कम खर्चा करता है, तो इंडक्टिव सर्किट मेरा पावर को कम खर्चा करता है, यानी ये हम कह सकते हैं, याद होगा इधर एल ओमेगा है ना, यानी कि एक्स एल एल ओमेगा, और इधर क्या है एक्स आर है, ठीक है। तो अगर प्योरली इंडक्टिव सर्किट पे अगर आप गौर करो तो प्योरली इंडक्टिव सर्किट में क्या बोलते हैं, ये ई आर एम एस तो इधर ही हो जाता है, जेड भी मेरा क्या इधर ही हो जाता है, तो इसके और इसके बीच का एंगल ये फाइव बराबर क्या नब्बे डिग्री, तो पावर फैक्टर मेरा इतना, तो पावर बराबर I R M S into E R M S I into क्या कॉस फाई यानी नब्बे डिग्री, तो ये क्या हो गया जीरो। तो purely inductive circuit does not dissipate power. तो यानी कि अगर ये इंडक्टेंस ज़्यादा है तो इंडक्टिव क्या कहते हैं रिएक्टेंस ये मेरा ज़्यादा है, यानी कि लग ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में प्योरली इंडक्टिव सर्किट के जैसा काम करेगा। तो पावर ये ये वाला जो हिस्सा है यानी कि इंडक इंडक्टर वाला जो हिस्सा है ये मेरा पावर कम, पावर नहीं डिसिपेट करता। पावर डिसिपेट कौन करता है, ये रेसिस्टेंस वाला करता है। और रेसिस्टेंस अगर मिनिमम होगा तो रेसिस्टेंस मिनिमम होने के कारण पावर लॉस यहाँ पे कम होगा। और ये मेरा इंडक्टेंस जो है ये मेरा क्या होना चाहिए, एल ज़्यादा होना चाहिए। तो एल ज़्यादा होगा तो मेरा इम्पीडेंस बढ़ेगा। अब इम्पीडेंस के हिसाब से यहाँ और यहाँ पर पावर डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है, क्योंकि जब यहाँ पावर को डिस्ट्रीब्यूट होना, वोल्टेज को डिस्ट्रीब्यूट होना है तो इसके और इसके हिसाब से ना, तो इम्पीडेंस नेट रेसिस्टेंस होता है ना सर्किट का, तो नेट रेसिस्टेंस जो बढ़ा अगर तो किसके वजह से, एल के वजह से बढ़ेगा, आर के वजह से नेट रेसिस्टेंस यानी जेड ने बढ़ना चाहिए, किसके वजह से बढ़ना चाहिए, क्या बोलते हैं नेट रेसिस्टेंस बढ़ना चाहिए किसके वजह से, आ, क्या बोलते हैं मेरा जेड के वजह से, यानी कि एल के वजह से, आर के वजह से नहीं। तो पावर का फार्मूला आप क्या बोलते हैं, पावर डिसिपेटेड का फार्मूला आप देखते होगे बार बार, I R M S का स्क्वायर इंटू क्या आर होता है, ये होता है। पावर जब भी खर्च होता है तो यानी एक्स आर के कारण होता है ना, पावर कभी भी खर्च होगा तो किसके कारण होगा, एक्स आर के कारण। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, I R M S E R M S I into क्या कॉस फाई होता है ना, तो कॉस फाई को आप लिख सकते हो ना, क्या लिख सकते हो, एक्स आर बटे क्या जेड होता है ना। अच्छा, और क्या बोलते हैं यहाँ पर एक चीज़ देखो, ई आर एम एस बराबर, ई आर एम एस बराबर क्या होता है, ये क्या बोलते हैं I is equal to V by R, तो क्या बोलते हैं यहाँ से V बराबर I R, यानी कि V बराबर I R यानी कि वोल्टेज बराबर करंट इंटू रेसिस्टेंस, तो नेट वोल्टेज या I बराबर ई एम एफ बटे क्या Z, तो देयरफॉर ई एम एफ बराबर क्या I इंटू क्या Z लिख सकते हैं। तो I R M S into E R M S बराबर क्या होता है, ई आर एम एस बराबर लिख सकते हैं क्या I R M S into Z, I R M S into क्या जेड इंटू क्या एक्स आर बटे क्या जेड, तो जेड और जेड कैंसिल हो जाएगा, तो ये पावर बराबर क्या आया I R M S का होल स्क्वायर ना, I R M S, यहाँ पर भी आप देखो I R M S Guna I R M S क्या हो गया, I R M S का होल स्क्वायर इंटू क्या एक्स आर ना, यानी कि जो पावर होता है पावर डिपेंड करता है किस पर, एक्स आर पे, यानी कि रेसिस्टर के रेसिस्टेंस पे, और रेसिस्टर का रेसिस्टेंस कम है तो पावर भी कम खर्चा होगा। और क्या बोलते हैं पावर कभी भी जेड वेड उस पर डिपेंड नहीं करता पावर लॉस, तो चूंकि जेड का मान क्या है, जेड का मान बढ़ गया तो पावर लॉस को कोई फर्क नहीं पड़ा। पावर लॉस तो डिपेंड करता है आर पे, आर यानी कि एक्स आर, यही तो मेरा क्या है एक्स आर है, और चूँकि एक्स आर पे डिपेंड करता है ना पावर बराबर, तो एक्स आर मेरा क्या है आ, कम है, यानी कि आर कम है तो पावर लॉस भी कम होगा। और हाँ जेड बढ़ा क्यों, क्योंकि एल ज़्यादा था इसीलिए। और क्या बोलते हैं इम्पीडेंस के अनुसार मेरा वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट हो गया ना, जब वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो किसके अनुसार, इम्पीडेंस के अनुसार, ठीक है। तो इधर वाला सर्किट का इम्पीडेंस यानी कि रेसिस्टेंस होता है ना, एक तरह का, एक तरह का होता है सर्किट का नेट रेसिस्टेंस को ही इम्पीडेंस कहते हैं। तो सर्किट का नेट, जब वोल्टेज का बंटवारा होगा इधर और इधर, तो उस समय नेट इम्पीडेंस देखेंगे, तो इधर का इम्पीडेंस और इधर का इम्पीडेंस के हिसाब से ही वोल्टेज बट गया मेरा ना, तो वोल्टेज बटा तो इधर 120 चला गया, इधर इतना चला गया, लेकिन ये पावर खर्च नहीं किया बर्बाद, क्यों, क्योंकि यहाँ का एक्सआर कम था, रेसिस्टेंस कम था, इसलिए पावर खर्च नहीं किया। हाँ इधर वोल्टेज क्यों मिला इसको, क्योंकि जेड ज़्यादा था, यानी कि इम्पीडेंस इधर का ज़्यादा था, इसलिए वोल्टेज का बंटवारा इम्पीडेंस के अनुसार हो गया। यही चीज़ मेरा डीसी सोर्स के साथ काम नहीं करेगा choke coil, ठीक है। डीसी सोर्स के साथ क्यों नहीं काम करेगा, क्योंकि उसमें फ्रिक्वेंसी वगैरह नहीं होता है, ठीक है। डीसी सोर्स का फ्रिक्वेंसी नहीं होता है, एसी सोर्स का फ्रिक्वेंसी होता है ना, वहाँ पर जेड डीसी सोर्स में जेड की बात नहीं कर सकते हैं, ठीक है। डीसी सोर्स में जेड वेड का बात नहीं होगा, ठीक है। वहाँ पे आप चाहोगे तो खाली एल वगैरह ये सब चीज़ का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। तो डीसी सोर्स के साथ choke coil काम नहीं करता है। ये choke coil हम लोग यूज़ कर सकते हैं किसमें, तो सिर्फ और सिर्फ किसमें, एसी सोर्स में। हम लोग एक काम करते हैं, यही सब चीज़ को एक बार ज़रा सा अच्छे तरीके से लिख लेते हैं। आप देखते होंगे कभी भी वोल्टेज का बंटवारा होता है तो रेसिस्टेंस के अनुसार, तो नेट रेसिस्टेंस सर्किट का वही तो इम्पीडेंस है ना भाई, इसी जेड इम्पीडेंस को ही तो नेट रेसिस्टेंस कहते हैं। जैसे अगर यहाँ है और क्या बोलते हैं यहाँ है, अगर दो रेसिस्टेंस होता उसके बीच अगर वोल्टेज आर वन और आर टू के बीच अगर वोल्टेज का बंटवारा होता, अगर ये 220 है तो अगर जो रेसिस्टेंस ज़्यादा होता है उसमें ज़्यादा वोल्टेज जाता है, 120, जो रेसिस्टेंस ज़्यादा होगा उसमें ज़्यादा वोल्टेज, जो रेसिस्टेंस कम होगा उसमें कम वोल्टेज जाता है। ये आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा होगा, ठीक है। तो वोल्टेज का बंटवारा हो गया नेट रेसिस्टेंस के हिसाब से। नेट रेसिस्टेंस यहाँ का कितना है, यहाँ का कितना है, ठीक है। मान लो यहाँ पर एक डिवाइस लगा हुआ है, यहाँ पर एक डिवाइस लगा हुआ है, इन दोनों डिवाइस में जिसका रेसिस्टेंस ज़्यादा होगा यानी नेट रेसिस्टेंस उसको ज़्यादा वोल्टेज मिलेगा, जिसका नेट रेसिस्टेंस कम उसको कम वोल्टेज मिलेगा। नेट रेसिस्टेंस इसका क्या है, नेट रेसिस्टेंस को तो इम्पीडेंस बोलेंगे ना, क्योंकि इसमें एल और आर दोनों लग रहा है, एक्स आर और एक्स एल दोनों लग रहा है ना, तो इसलिए नेट इम्पीडेंस इसका और इसका नेट इम्पीडेंस देखेंगे, जिसका नेट इम्पीडेंस ज़्यादा उसको ज़्यादा वोल्टेज, जिसका नेट इम्पीडेंस कम उसको कम वोल्टेज। तो वोल्टेज का बंटवारा हो गया इम्पीडेंस के हिसाब से, लेकिन जो पावर का लॉस होता है वो एक्स आर के हिसाब से होता है, ठीक है। तो चूंकि एक्स आर इसका कम था तो कम पावर खर्चा किया, ये कम पावर बर्बाद किया। हाँ, इम्पीडेंस इसका ज़्यादा होगा, इससे ज़्यादा होगा तो इसको ज़्यादा वोल्टेज ये खा जाएगा और कम वोल्टेज करके इसको प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा काम करता है। सीरीज एल आर सर्किट ही choke coil है। उम्मीद करते हैं थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। अब एक काम करते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा लिख लेते हैं अच्छे तरीके से। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो यहाँ पे ले सकते हो, हम अच्छे तरीके से लिख देते हैं। हम्म, देखा जाए choke coil के बारे में क्या लिख लिया है उसको अच्छे तरीके से समझ लेते हैं, ठीक है। आ, सारा चीज़ इस चैप्टर के नोट्स के लिए आप गूगल पे सर्च कर सकते हो हमारे वेबसाइट को W W W dot physics by M Anwar dot com, ठीक है। देखा जाए जरा सा choke coil क्या क्या है, इसके बारे में क्या लिख लिया है कि it is a device which is used to decrease the voltage of an A C circuit without power loss. Choke coil जो है एक ऐसा डिवाइस है जिसका इस्तेमाल किया जाता है वोल्टेज को घटाने के लिए, एसी सर्किट में इस्तेमाल किया जाता है और बिना किसी तरह के पावर लॉस के, ठीक है। पावर लॉस नहीं करता, हल्का ना मात्र का, ऐसा कि जिसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, नेग्लिजिबल पावर लॉस होता है, यानी कि पावर लॉस नहीं करता और एसी सर्किट का वोल्टेज को भी वो गिरा देता है, कम कर देता है, ठीक है, ताकि डिवाइस वगैरह सब बच सके। अच्छा, it is just a series L R circuit, series L R circuit है ना। अच्छा, it consist of a number of turns of thick copper wire wound closely over a laminated soft iron core, यानी कि लेमिनेटेड सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर क्लोजली वुंड, यानी कि इस तरीके से घुमाया हुआ आयरन, ये कॉपर रहता है ना, कॉपर का कॉइल है, उसको इस तरीके से अगर इस पर ऐसे करके लपेट दिए, जैसा कि इमेज में देखे थे थोड़ा पहले ना, तो यही मेरा क्या है, सॉफ्ट आयरन कोर रहता है अंदर में, ठीक है, आ, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। तो बस यही मेरा क्या है, क्लोजली वुंड वाला choke coil है, ठीक है। अच्छा, the impedance of choke coil should high. इस choke coil का हम लोग डिस्कस कर चुके हैं थोड़ी देर पहले कि इम्पीडेंस क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए। और क्या बोलते हैं, और ड्यू टू क्या हाई इंडक्टेंस, यानी कि एल ज़्यादा होने से जेड उसका क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, तो ऐसा स्थिति होना चाहिए। और क्या रेसिस्टेंस यानी कि एक्सआर जो है वो उसका कम होना चाहिए, यानी रेसिस्टर का रेसिस्टेंस कम होना चाहिए, ये वायर सब जो है इसका रेसिस्टेंस कम होना चाहिए। अच्छा, फॉर लो पावर डिसिपेशन, यानी कि ये जो क्या बोलते हैं जो वायर जो इस्तेमाल किए हैं उसका रेसिस्टेंस कम होगा, तो रेसिस्टेंस कम होने के कारण मेरा क्या है, या इसका रेसिस्टेंस सब ये सब जो कम होगा, या अंदर में जो ये सॉफ्ट आयरन कोर ये सब इस्तेमाल किए हैं रेसिस्टेंस ये सब का कम होगा। अगर यूँ कहे कि ये जो वायर इस्तेमाल कर रहे हैं उसका रेसिस्टेंस अगर कम होगा तो रेसिस्टेंस कम होगा तो पावर लॉस कम होगा, यानी कि एक्सआर कम होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या है, फिर बात करें तो ये ऐसा फोटो इसी चीज़ में रेसिस्टेंस को अलग दिखला दिए हैं और इंडक्टर को अलग दिखला दिए हैं, तो इंडक्टर भी रहता है रेसिस्टर भी रहता है, दोनों चीज़ें रहता है ना। अच्छा, we can also use a resistor in place of a choke coil to decrease the voltage. हम लोग थोड़ा देर पहले बात किए थे अभी कि चौक हम लोग को काम क्या है, बस मरकरी या डिवाइस वगैरह किसी चीज़ है उसको कम वोल्टेज देना देना है, तो वोल्टेज कम करने के लिए हम लोग बेगो रेसिस्टर का इस्तेमाल कर सकते थे, लेकिन क्या होता था, but resistor can dissipate more power, resistor जो है पावर ज़्यादा डिसिपेट करने लगा, इसलिए वी यूज़ क्या choke coil, इसलिए हम लोग choke coil यूज़ करते हैं because it dissipate less power, क्योंकि ये कम पावर क्या बोलते हैं डिसिपेट करता है या फिर ना के बराबर करता है ना। तो इंडिया में क्या होता है, जनरली choke coil जो इस्तेमाल किया जाता है वो ट्यूबलाइट्स में इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि tubelight can bear the voltage, tubelight can not bear the voltage of 220 volt. Tubelight जो है यानी मरकरी वगैरह वो सब 220 वोल्ट को बर्दाश्त नहीं कर सकता है ना, उतना में ख़राब हो जाएगा, तो उससे कम वोल्टेज ही उसको चाहिए। तो हम लोग वहाँ पे भी choke coil का इस्तेमाल करते हैं। choke coil का ना फोटो कभी कभी मोबाइल चार्जर में भी आप देखते होंगे या कहीं कहीं रहता है, ऐसे भी रहता है choke coil, ऐसे करके ऐसे करके इसके ऊपर ऐसे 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 वो टोराइड के जैसा वहाँ वैसा भी रहता है choke coil. तो खैर क्या बोलते हैं हम, मरकरी वगैरह में उस सबको प्रोटेक्ट करने के लिए choke coil का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अच्छा, एक बात और थोड़ा सा एक्स्ट्रा आप जानकारी के लिए ध्यान रखो कि अगर हमको आ, कभी भी अगर अल्टरनेटिंग करंट को कम करना है या अल्टरनेटिंग वोल्टेज को कम करना है और उस अल्टरनेटिंग वोल्टेज या करंट का जो फ्रीक्वेंसी है अगर वो कम है ना, for reducing low frequency alternating current, यानी कि लो फ्रीक्वेंसी वाला अगर अल्टरनेटिंग करंट को अगर हम लोग कम कर रहे हैं तब जो choke coil इस्तेमाल होगा ना with laminated soft iron core, यानी कि ये सॉफ्ट आयरन कोर के साथ ये लेमिनेटेड कॉपर वाला ये इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। एंड दे आर कॉल्ड क्या, ऑडियो फ्रिक्वेंसी चॉक्स। इसको जो है ऑडियो फ्रिक्वेंसी चॉक्स भी या audio, audio frequency choke coil भी बोला जाता है। ये लो फ्रिक्वेंसी क्या बोलते हैं अल्टरनेटिंग करंट को, अम, घटाने के लिए किया जाता है या वोल्टेज को घटाने के लिए किया जाता है। अगर हाँ, for reducing high frequency alternating current, अगर हाई फ्रिक्वेंसी वाला कोई अल्टरनेटिंग करंट या वोल्टेज है उसको अगर हम कम करना चाहते हैं सर्किट में, तब जो है क्या बोलते हैं air cored chokes are used. तब जो हमारा ये जो कोड है ना, यहाँ बीच में ये जो एयर है, एयर यहाँ ये जो कोड है ना, ये सॉफ्ट आयरन कोड के बजाय ये सॉफ्ट आयरन कोड को हटा देंगे और सिर्फ क्या होगा, क्या बोलते हैं ऐसा होगा, यानी कि बस ना क्या बोलते हैं air cored chokes. Air cored chokes कहने का मतलब ये बीच में जो है कोड मटेरियल के जगह पे क्या होना चाहिए, हवा होना चाहिए, बीच में क्या रहना चाहिए, एयर होना चाहिए, बस खाली ऐसे करके सोलेनॉइड जैसा ये इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। Are used and they are called क्या, रेडियो फ्रिक्वेंसी चॉक्स। और उसको, इसको रेडियो फ्रिक्वेंसी चॉक्स, इसको क्या ऑडियो फ्रिक्वेंसी चॉक्स बोला जाता है। ये एक्स्ट्रा जानकारी था थोड़ा, ठीक है। चलो एक काम करो, इसका फटाफट से पहले स्क्रीनशॉट लो, तो ये आपको नोट्स में अच्छे तरीके से लिखना है। लिखे ये सॉरी लिए स्क्रीनशॉट। चलो ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको जानकारी पसंद आया हो। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना और वीडियो समझ में आया हो तो उसको लाइक कर देना। बाय बाय, जाते जाते एक बार प्लीज़ जरूर देखना। Bye bye.